सब्सक्राइब करें Maurya technical support YouTube channel को और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
शासन और प्रशासन के बीच में क्या अंतर है? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं Maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि शासन और प्रशासन के बीच में मुख्य अंतर क्या है। शासन और प्रशासन ये दोनों शब्द हम बहुत दिनों से सुनते आ रहे हैं, लगभग हम सभी लोगों ने ये शब्द सुना होगा, मगर इनके बीच में मुख्य डिफरेंस क्या है, मुख्य अंतर क्या है, ये बहुत कम ही लोगों को पता होगा। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि इन दोनों के बीच में मुख्य अंतर क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन जरूर दबा दें ताकि नए वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों के पास ये मैसेज पहुंच जाए और सभी को ऐसी जानकारी मिलती रहे। अगर वीडियो के बारे में कोई भी आपकी सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए शुरू करते हैं। हाँ, तो सबसे पहले आता है शासन। तो शासन क्या होता है? किसी भी देश को चलाने के लिए एक शासन व्यवस्था होती है, ठीक है, जिसके तहत वहाँ की सारी जो चीज़ें हैं, सारी जो व्यवस्था है उसे कंट्रोल किया जाता है। तो किसी भी देश के सरकार को वहाँ का शासन कहा जाता है। वहाँ की जो सरकार का गठन होता है, वहाँ के जो सबसे ऊपरी लोग होते हैं जो वहाँ पर शासन करते हैं, वहाँ की शासन व्यवस्था को देखते हैं, तो इन चीज़ों को जो हेड होते हैं उन्हें वो जो हेड डिपार्टमेंट है या हेड चीज़ है जो सारी व्यवस्था को देखती है उसे शासन कहते हैं। तो शासन कि, किसी व्यक्ति विशिष्ट के द्वारा चलाया जाता है, जैसे प्रधानमंत्री हो गए, राष्ट्रपति हो गए, मुख्यमंत्री हो गए। जो लोग क्या है वो शासन के प्रति, वो शासन व्यवस्था के अंग हैं, वो शासक हैं और वहीं देश पर शासन करते हैं और वो मतलब शासन के अंग हैं। उन्हीं लोगों को जो जनता के द्वारा चुने जाते हैं लोकतंत्र में, और उसके बाद वो देश पर शासन करते हैं। वो देश के किस ढंग से चलाया जाएगा इसका नियम बनाते हैं। और लोकतंत्र में जो शासन व्यवस्था है वो डायरेक्ट या सीधे तौर पर जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। वो क्या होती है? जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। अगर कोई भी बात होगी तो वो सीधे जनता से कहेंगे, वो अपनी रिपोर्ट कार्ड जनता के पास पेश करते हैं। तो ये हो ये हो गया शासन। तो शासन में मुख्य रूप से पी एम, मुख्य प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री या फिर सभी तरह के जो मंत्री होते हैं वो सभी शासन व्यवस्था के अंग हैं।
तो अब आती है बात प्रशासन की। प्रशासन प्रशासन जो होता है वो वो कई संस्थाओं के गठन होते हैं। एक तरह से हम सीधे तौर पर समझ सकते हैं कि शासन जो है वो सबसे ऊपर है और शासन के द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करना प्रशासन का कार्य है। शासन जो भी फैसले लेता है उसे जमीन पर लागू करवाना, शासन जो भी नियम बनाते हैं उन्हें जमीन पर लागू करवाना, जो भी चीज़ें मतलब एक तरह से व्यवस्था को मैनेज करना, ठीक है, शासन जो भी चीज़ें बनाती है उनकी व्यवस्था को मैनेज करना, शासन की शक्ति को बनाए रखना। जो शासन है उनकी पूरी शक्ति क्या होती है, प्रशासन से होती है। क्योंकि शासन को अगर कोई भी कार्य करना होगा तो वो किसके थ्रू करेंगे, वो प्रशासन के थ्रू करेंगे। और प्रशासन क्या होता है कि वो शासन के प्रति उत्तरदायी होता है। प्रशासन को कोई भी अगर सवाल होगा, किसी भी चीज़ का जवाब देना होगा तो वो डायरेक्ट क्या करेंगे, जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होते हैं, वो शासन के प्रति उत्तरदायी होते हैं। कोई भी अगर कहीं पर कोई घटना होती है तो वहाँ के एस पी, डी एम वो डायरेक्ट जनता के वो डायरेक्ट जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होते, बल्कि वो वहाँ के मुख्यमंत्री या फिर प्रधानमंत्री या फिर वहाँ के जो मंत्रिमंडल है उसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, ये उन्हें जवाब देते हैं। और वो जो होते हैं, जो प्रशासन होता है, जो शासन होता है वो जनता के प्रति उत्तरदायी होता है। वो सीधे तौर पर जनता को उन चीज़ों का जो बातें होती है वो जनता के सामने रखता है। तो जो व्यवस्था है, किसी भी देश की व्यवस्था है, उसमें जो है शासन सबसे ऊपर होता है और उसके नीचे होते हैं प्रशासन। शासन का काम है देश पर शासन करना, देश के लिए नियम बनाने और सारी चीज़ों को एक ढंग से कानून को कैसे चलेगा, क्या होगा, यह सब तय करना और उन चीज़ों को लागू करवाना प्रशासन का काम है। उन चीज़ों को ज़मीन पर उतारना प्रशासन का कार्य है। शासन की जो ताकत है, शासन अगर कोई बात कहते हैं, कोई नया नियम आता है तो उसको ज़मीन पर लागू करवाने का कार्य प्रशासन का है। और प्रशासन शासन के प्रति उत्तरदायी होते हैं और शासन जो होता है वो जनता के प्रति उत्तरदायी होता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबा दें और आपके पास अगर कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।